हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आज की क्लास के अंदर, क्लास थर्टी टू। आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर का नाम जैसे बिजनेस एंड प्रोफेशन गेन होना चाहिए, उसके अंदर एक हमने सब चैप्टर अलग से कर लिया है, वो है Depreciation एंड Provisions। तो हम आगे वाले जो चैप्टर होगा हमारे पास है बिजनेस एंड प्रोफेशन गेन, उसके लिए हमें ज़रूरी है कि हमें Depreciation और उसके Provisions हैं वो हमें पता हो क्लियरली, क्योंकि हमारे पास में जब हम बिजनेस के किसी बिजनेस में हम जाते हैं तो वहाँ Depreciation जरूर लगता है। तो इसी चीज़ के लिए हमने इसे एक छोटा सा अलग से चैप्टर नंबर फाइव बना लिया है Depreciation Provisions का। इसकी लगभग लगभग तीन चार क्लास आपके लिए होने वाली है। आज क्लास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और खास तौर कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आज क्लास का हम स्टार्ट करते हैं, अपने टॉपिक पर आते हैं। देखिए Depreciation एंड अदर Provisions हैं, तो सबसे पहले बात तो आपको यहाँ पर एसेट्स का, यहाँ हम हमारे लिए इस पर्पज़ से Depreciation के पर्पज़ से हमने एसेट्स को दो कैटेगरी में डिवाइड किया है। एक तो होती है टेंजिबल एसेट्स और एक होती है इंटेंजिबल एसेट्स। एक तो मूर्त संपत्तियाँ और अमूर्त संपत्तियाँ। आपको इनमें बेसिक डिफरेंस पता होगा, जिनको हम फिजिकली विजिबल हैं, जिनको हम फिजिकली छू सकते हैं, टच कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, सामने रखी हुई रहती है हमारे सामने, हम देख सकते हैं उसे, वो सारी सारी हमारे पास में टेंजिबल एसेट्स में आती है, मूर्त संपत्तियों में आती हैं। जैसे प्लांट है, मशीनरी है, बिल्डिंग है, पिक्चर्स है, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल इसके हो सकते हैं। और कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो आपका टैलेंट होता है, ठीक है, वो पर्टिकुलर आपकी नॉलेज होती है, इस कारण उसको एसेट्स माना जाता है और उसको आप फिजिकली, फिजिकली उससे विजिबल नहीं होती है वो। जैसे आप यहाँ बात करें जैसे पेटेंट्स हैं, जैसे आपने कोई चीज़ बना ली, उसके पेटेंट्स ले लिया, कॉपीराइट्स ले लिया, ट्रेडमार्क हो गया, लाइसेंस हो गया, फ्रेंचाइजी है, टेक्निकल नॉलेज है, ये सारी चीज़ें हैं, ये सारी सारी इंटेंजिबल एसेट्स में आती है। अब इंटेंजिबल एसेट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रूल्स ये है कि पहले तो Depreciation अलाउ ही नहीं था, इन पर जो Depreciation अलाउ हुआ है वो है एक अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद खरीदी गई है तो Depreciation का Provisions पे लागू होगा। तो सबसे जो, क्योंकि बहुत सारी बार वहाँ पर लिखा हुआ जाता है, आपके छोटे से एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि एक एसेट्स है वो आपको खरीदी गई है एक अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को या नाइन्टी सिक्स को या कोई सा भी ईयर लिख देगा, बताइए इसके ऊपर कितना अमाउंट कैलकुलेशन होगा, कितनी अमाउंट बनेगा। तो फिर आपके पास ऑप्शन होते हैं, आप ट्वेंटी, आप उसके ऊपर जो भी रेट है आप लगाने लग जाते हो, भाई ठीक है सर इसके ऊपर हम रेट लगाते हैं फोर्टी परसेंट या ट्वेंटी फाइव परसेंट जो रेट है वो लगा लोगे, लेकिन ऐसा आंसर करना आपका गलत होगा, क्योंकि एक अप्रैल उन्नीस सौ अट्ठानवे के बाद खरीदने पर ही हमें ये इसका प्रोविजन का बेनिफिट मिलेगा, इससे पहले वाले पर हमें इसका कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। अब Depreciation लागू करने के लिए निम्न शर्तें हैं। अब इसके अंदर बात यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि कौन कौन सी कंडीशन जिससे हम सेटिस्फाई हो जाएं और हम ये चीज़ मान लें कि इस एसेट्स पर हमें Depreciation मिलेगा नहीं मिलेगा। ये लगभग लगभग हर चैप्टर के अंदर बेसिक कंडीशन है वो इसका स्टार्टिंग में आती जाती है। जैसे भाई इनकम फ्रॉम सैलरी होनी चाहिए, तो सैलरी के लिए क्या बेसिक कंडीशन थी वो आई आई थी। इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी के लिए भी कंडीशन आई थी, भाई हाउस से इनकम हम कम मानेंगे और कम नहीं मानेंगे, तो वो सारी कंडीशन आई थी हमारे पास में। ऐसे ही Depreciation यदि आपको लागू करना किसी एसेट्स पर आप एप्लीकेबल करोगे तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपके लिए वो एसेट्स पे जब आप Depreciation लागू करने जा रहे हो तो उसके लिए ये टर्म कंडीशन फुलफिल करती हो। पहला तो बताया गया कि एसएससी है जो आपका करदाता, जो एसेट्स है, जो भी जिस भी कंपनी के एसेट्स है या फिर आप टैक्स टैक्स देना चाहते हो, आप बिजनेस हो आपका, तो आप उसके रियल ओनर हो, वास्तविक स्वामी हो आप उसके।
ठीक है, तो आप उसके वास्तविक स्वामी हो तभी आपको ये बेनिफिट मिलने वाला है। तो सबसे पहला बात में क्या गया हमारे पास, उसके स्वामी होने चाहिए हो आप, ठीक से। अब इसमें निम्न चीज़ें भी शामिल है, इसमें कौन कौन चीज़ें शामिल है? वह आप होनर तो हो, लेकिन इसके बाद में कभी कभी कुछ ऐसी चीज़ जहाँ लगता है कि आप होनर हो भी सही और नहीं भी हो, तो हमें उस केस में देखना है कि हम Depreciation मिलेगा या नहीं मिलेगा। जैसे मान लीजिए आप किराए पे कोई भी चीज़ लेते हो तो आप उसके ओनर नहीं होते। एक जनरल सा नियम है कि हमने किराए पे कोई चीज़ ले रखी है, किराए पे कोई बिल्डिंग है, तो आप उसके ओनर नहीं हो सकते हो, ठीक है, क्लियर है। तो क्या हमें Depreciation मिलेगा नहीं मिलेगा, तो उसके ऊपर हम चर्चा करते हैं। किराए का जो बिल्डिंग है उस पर कभी Depreciation नहीं मिलेगा। लेकिन यहाँ पर देखिए, किराए पर यदि आपने भूमि ले ली है, लैंड ले ली है आपने, आपने क्या लिया, रेंटेड लैंड, लैंड आपके पास ज़मीन ले ली, खाली ज़मीन, और उसके ऊपर आपने खुद ने मकान बनाया था। आप केवल किराया किसका चुका रहे हो, ज़मीन का किराया चुका रहे हो। मकान आपने खुद जैसा आपने ले लिया कि पचास साल के लिए, बीस साल के लिए, पाँच साल के लिए आपने कोई ज़मीन किराए पर ले ली, उसके बाद आपने एक स्ट्रक्चर खड़ा किया और एक मकान बना लिया, एक हाउस बना लिया, तो वो आपके बिजनेस के अंदर यूज करने के लिए। तो उस मकान मकान के ऊपर, उस हाउस हाउस के ऊपर, क्योंकि वो आपने बनाया है, आपने उसके लिए जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है वो आपने किया है, तो उसके ऊपर आपको Depreciation मिलेगा। भले ही ज़मीन क्या है आपकी किराए की, लेकिन ज़मीन किराए की तो ज़मीन पे तो ऐसे भी लैंड पर ऐसे भी Depreciation अलाउ नहीं होता है, वो किराए पे की कोई चीज़ पे Depreciation अलाउ होता भी नहीं कि उसके लिए हम किराया दे रहे होते हैं। लेकिन आप देखिए मकान तो आपने बनाया ना यहाँ पर, तो इसलिए आपको यहाँ पर Depreciation अलाउ होगा। इसके बाद आगे अपन बात करते हैं किराए पर लिए मकान का विस्तार हो। जैसे मान लीजिए आपने किराए पर कोई मकान ले रखा है, तो पहली बात तो मैं बता दूं, किराए पर यदि मकान ले रखा है तो उसके ऊपर किसी भी हालत में आपको Depreciation अलाउ नहीं होगा, क्योंकि वो आपका किराए का हाउस है, वो मकान है, वो आपका नहीं है, वो उसके लिए तो आप रेंट दे ही रहे हो ना, तो आप उसके मालिक तो हो ही नहीं। लेकिन मान लीजिए उसका आपने एक्सटेंशन कर दिया, मतलब जैसे मान लीजिए दो मंजिल बना होता, आपने तीसरी मंजिल आपने खुद ने बनाई है, ठीक है, या फिर तीन रूम्स बने होते और आगे खाली ग्राउंड था, उसने आपने दो तीन रूम और बना दिए, एक्सटेंशन मतलब उसका विस्तार कर दिया आपने, उसके अलावा उसमें रिपेयर मेंटेनेंस किया, उसको और आगे बढ़ा दिया है उस, उस किराए पर ली हुई ज़मीन को। तो किराए पर ली ज़मीन आपने जब आपने आगे खुद का जो कंस्ट्रक्शन आपने किया है, खुद खुद का स्वयं का जो आपने बाद में किया है किराए के अलावा अदर देन आपने किया है, उसके ऊपर आपको उस विस्तार के ऊपर आपको Depreciation अलाउ होगा, क्योंकि वो खुद आपने बनाया है। एक होता है नाम से ऐसे पता है किराया क्रय पद्धति, जिसे बोलते हैं अपन हायर हायरिंग परचेजिंग मेथड बोलते हैं। मतलब आपने किराए पर कोई एसेट्स ली है, ठीक है, तो किराए पर एसेट्स ली है, लेकिन इसके अंदर भी आप उसके मालिक नहीं बनते हो। इसका बेसिक प्रोविजन आप समझिए भाई, किराए पर एसेट्स लेने का मतलब क्या होता है कि आप उसकी इंस्टॉलमेंट देते रहते हो, इंस्टॉलमेंट दे देते हैं, जैसे मान लीजिए दस इंस्टॉलमेंट है, तो दस इंस्टॉलमेंट चुकने से पहले आप उसके किराएदार माने, आपको ये मानी जाती है कि वो एसेट जो हमने ली है, जो बाइक मोटरसाइकिल ली है, जो कार ली है, आप ये सब अपन को इसी मेथड में मिलती है, हायर परचेजिंग मेथड पर ही मिलती है अपन को। जैसे ही अपन एक दो इंस्टॉलमेंट डिफॉल्टर होते हैं, इस कारण उठा कर ले जाते हैं अपनी। क्यों लेकर जाते हैं? वो ये मानते हैं कि आपने इससे पहले जो भी इंस्टॉलमेंट दी है वो सब के सब इसके किराया है और आपकी वो गाड़ी है, फोर व्हीलर है, वो जब्त कर लेते हैं। तो इसी प्रकार से आपने कोई प्लांट मशीन कोई भी चीज़ आपने ली है, कार ली है आपने, ठीक है, उसके ऊपर आप Depreciation आपको मिलेगा नहीं मिला, इसकी बात आती है। तो भले ही वो किराए पर ही है, ये माना जा रहा है, कब तक किराए पर मानी जाती है? जब तक कि आखिरी इंस्टॉलमेंट नहीं दे देते। जब आप उसकी आखिरी इंस्टॉलमेंट पेमेंट कर देते हो ना कि ठीक है अब तो हमारा पूरा आखिरी इंस्टॉलमेंट हमने पेमेंट कर दिए, तो आखिरी इंस्टॉलमेंट पेमेंट करने के बाद आपको मालिकाना हक मिल जाता है उसका, फिर आपको वो ओनरशिप मिल जाती है। तो इस केस के अंदर क्या हो रहा है हमारे पास में, आ, समझेंगे कि यहाँ पर हायर परचेजिंग मेथड से मतलब ये चीज़ आप तय है कि जनरली वो चीज़ आपके पास किराए के रूप में ही रखी हुई है कि आपने किराए पर ली हुई है।
बट आगे पीछे वो आपकी होने वाली है, आप डिफॉल्टर नहीं होने वाले हो, ये इनकम टैक्स से मानता है और आप उसे यूज भी ले रहे हो अपने बिजनेस के लिए, तो इस चीज़ के ऊपर भी आपको Depreciation अलाउ होगा, इस चीज़ के ऊपर आपको Depreciation अलाउ होगा, ठीक है। हायर परचेज एच पी एम, आप सिंपल सा नियम आप ऐसे भी आ सकते हो बिना उलझे ही कि हायर परचेज मेथड भी यदि आप एसेट्स लेते हो तो उस पर भी Depreciation अलाउ है। छोटा सा बात, तो ये आंसर हो गया। सेकंड है, इसके बाद नेक्स्ट है आंशिक स्वामित्व, पार्शली ओनर्स, मतलब ये भी हो सकता है कि पहले आप किसी एसेट्स को ना दो बिजनेसों काम ले रहे हो या तीन जनों उसके मालिक हो, चार जनों उसके मालिक हो, तो जितना आपने कॉस्ट उसको समय पेमेंट किया था, जितना आप यूज कर रहे हो उस अकॉर्डिंग आपको पार्शली Depreciation अलाउ हो जाएगा। नेक्स्ट है पट्टे पे प्राप्त मशीन और प्लांट मशीनरी। देखो लीज मतलब आप क्या कोई चीज, कोई प्लांट और मशीन आपने लीज पर लिया, आपने खरीदी नहीं है पूरी और लीज पर ली है, जैसे दस साल की लीज पर ले ली, बीस साल की लीज पर ले ली, फिर आप उसको वापस रिटर्न कर दोगे। तो यहाँ पर देखिए इनकम जो इंपॉर्टेंट रूल्स है वो देखिए। यहाँ पर क्या है, एक चीज़ आपको पहले मैं आप समझा देता हूँ, मैंने पहले भी आपको पहले बताया होगा कि हमारे पास में क्या होता है कि इनकम टैक्स के लिए हमें जो अकाउंट्स बनते हैं, हमारे जो फाइनेंशियल अकाउंट्स जो होते हैं उनके अंदर हमें चेंज करना पड़ता है। समझिए कैसे भाई, हम हमारे पास में एक इंस्टीट्यूट बना हुआ है I C A I, Indian Chartered Accountant Institute है, वो हमारे को अकाउंटिंग्स के लिए जो हमारे फाइनेंशियल जो अकाउंट्स जो बनते हैं हमारे, उसके लिए रूल्स रेगुलेशन जारी करता है कि किस प्रकार से आपको Depreciation लगाना है, किस तरह से किसको खर्चा मानना है, किसको आपको क्या मानना है, सारे रूल्स रेगुलेशन वहाँ से जारी होते हैं, ये आपको पता होगा आसानी से। और इसी के द्वारा जो भी हमारे पास में जो भी स्टैंडर्ड्स बने हुए, जो भी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बने हुए रहते हैं, उन्हीं को अपन फॉलो करते हुए हम क्या बनाते हैं, हम हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं। लेकिन देखिए जब इनकम टैक्स चुकाना था, इसके अकॉर्डिंग फिर आपको एक प्रॉफिट भी निकल कर आता है आपका, ठीक है। तो इनकम टैक्स इस प्रॉफिट को सही नहीं मानता है, इसके लिए हमें इनके अंदर चेंज करने पड़ते हैं, क्योंकि जो रूल्स रेगुलेशन जो खर्चे वगैरह जो आपने यहाँ पर लिखे थे प्रॉफिट निकालने के लिए, वो आईसीआईसीआई के अकॉर्डिंग तो सही थे, लेकिन इनकम टैक्स एक्ट है 1961, उसके अकॉर्डिंग सही नहीं है, उसके लिए अलग रूल्स दिए हुए हो, हो सकते हैं वहाँ पर। तो जहाँ जहाँ पर चेंजेस आता है उनको हम जहाँ चेंजेस करते हैं और फिर इस प्रॉफिट की जो क्वांटिटी है और जो इसके अमाउंट है वो थोड़ी बहुत बदल जाती है। हमेशा बड़े बिजनेस में हंड्रेड परसेंट अमाउंट बदलती ही बदलती है। फिर जो नया प्रॉफिट निकल कर आता है उसके ऊपर में टैक्स चुकाना होता है। तो आपके यहाँ सिंपल सी बात क्या है, आईसीआईसीआई है वो से जो प्रॉफिट आता है वो फाइनेंशियल अकाउंट्स हम बनते हैं, उससे एक प्रॉफिट निकल कर आता है, लेकिन हम उसके ऊपर हमें इनकम टैक्स नहीं चुकाना होता है, हमें इनकम टैक्स चुकाना होता है इनकम टैक्स के प्रोविजन के अकॉर्डिंग हमारे पास में कितना एक्सपेंस अलाउ है और कितने नहीं है। हो सकता है यहाँ पर तो आपको Depreciation की रेट है जैसे फोर्टी सौ परसेंट अलाउ है, आपको बोल दिया भाई सौ परसेंट आप टैक्स यहाँ पर लगा लीजिए, लेकिन यहाँ पर आपको मान फोर्टी परसेंट ही अलाउ है तो यहाँ पर हम फोर्टी परसेंट ही लगाएंगे। तो ये दोनों चीज़ आपके लिए अलग अलग है, आईसीआईसीआई कंसेप्ट अलग है और इनकम टैक्स का प्रोविजन अलग है। तो इनकम टैक्स की बात आपको अलग से माननी है। तो यहाँ पर इसको समझिए कैसे कि पट्टे पर हमने कोई चीज़ ली है, ठीक है, हमने ले ली साहब पट्टे पर कोई चीज़ ली है, तो अकॉर्डिंग टू इनकम टैक्स है जो पट्टे दाता है उसको छूट मिलेगी, जो Depreciation उसको किसको मिलेगा, पट्टे दाता को मिलेगा, जो लेंडर है उसका, जो स्वामी है, जो ओनर है और जो ओरिजिनल था जिससे आपने लिया है, जो देने वाला है उसको मिलेगा। और अकॉर्डिंग टू आईसीआईसीआई जो पट्टेदार है, जो लीज होल्डर है, जो मतलब जिसने ले लिया उसको मिलेगा।
तो यहाँ पर है देखिए एक व्यक्ति से है ना मतलब ऐसे इसके अकॉर्डिंग तो हमें बिल्कुल अभी इग्नोर करना है, इसको तो हमें याद रखना ही नहीं है, बस ये तो मैंने लिखा दिया था कि हम कभी कन्फ्यूजन ना हो, क्योंकि आपके इसके साथ साथ आप कॉर्पोरेट अकाउंटिंग भी पढ़ते हो। तो कॉर्पोरेट अकाउंटिंग के अंदर आंसर आप ये वाला आंसर देखो और इनकम टैक्स में अकॉर्डिंग आप ये वाला आंसर दोगे, समझ गए? कॉर्पोरेट अकाउंट में आपको नीचे वाला आंसर देना है, ठीक है? नॉन जनरल अकाउंट के अंदर आपको नीचे वाला आंसर देना है। लेकिन अभी हम फिलहाल इनकम टैक्स पढ़ रहे हैं तो इनकम टैक्स अकॉर्डिंग हमें इतना ध्यान रखना है कि इनकम टैक्स अकॉर्डिंग जो प्लांट और मशीनरी जो आपने लीज पर लिया है उसके ऊपर लेंडर को उसको Depreciation मिलेगा, जो पट्टा दाता है उसको मिलेगा, जो देने वाला उसको आपको Depreciation अलाउ होगा। नेक्स्ट इसके आगे चलते हैं अपन कि प्रीवियस ईयर में यूज़ करना जरूरी है। देखिए इसमें क्या बताया गया है कि जब आप किसी भी एसेट्स के ऊपर आप Depreciation लेने के आपका बेनिफिट लेना चाहते हो, भाई भाई बेनिफिट क्यों आई है? बेनिफिट इसलिए कहलाता है ये आपको क्योंकि आप Depreciation एक खर्चा एक्सपेंस है, एक्सपेंस के रूप में जब इसे शो करोगे, हालांकि इसे कोई बाहर तो हमें पेमेंट करना पड़ता नहीं है Depreciation, Depreciation को तो है तो ये नहीं भाई Depreciation लगाने के बाद हमें गवर्नमेंट को पेमेंट करना पड़ेगा Depreciation के अमाउंट का, लेकिन इसे हम लगा लेते हैं ताकि हम फ्यूचर्स में Provisions बना सकें नई एसेट्स खरीदने के लिए। अब Depreciation आपने लगा दिया, ठीक है, इससे आपका क्या होगा, आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा, प्रॉफिट कम हो जाएगा तो आपको क्या होगा, टैक्स कम देना पड़ेगा, तो टैक्स कम देना पड़ेगा तो इसके लिए क्या आप बेनिफिट लेना चाहेंगे, हर हर व्यक्ति ये चाहेगा कोई ये Depreciation को मैं बड़ा चढ़ा कर दिखाऊँ, बड़ा चढ़ा कर दिखाने से क्या होगा, उसका जो, जो टैक्स, जो प्रॉफिट के अमाउंट कम हो जाएगी और उसे टैक्स कम देना पड़ेगा। लेकिन देखो उसको सबसे पहले ज़रूरी है कि आपने जिस प्रीवियस ईयर में खरीदा है उस प्रीवियस ईयर में उसका यूज़ करना ज़रूरी है, ठीक है। अब यूज आप कैसे भी कर सकते हो, इफेक्टिव और इफेक्टिवलेस मतलब सक्रिय निष्क्रिय रूप से भी कर सकते हो। सक्रिय निष्क्रिय रूप से क्या होता है कि एक तो होता है कि आप पूरे रेगुलर साल के साल पूरे बारह महीने मतलब जैसे जिस दिन आपने रेडी टू यूज स्टार्ट किया उसे जब से आप स्टार्ट कंटिन्यू किए जा रहे हो। निष्क्रिय यूज क्या हो जाता है कि जैसे ना आपको जो प्रोडक्शन आप कर रहे हो उसका मार्केट ठप चल, ठप चल गया, तो अब आपके लिए ना कोई डिमांड नहीं आ रही तो हम जानबूझ उसका यूज़ नहीं कर पा रहे हो, आपकी मजबूरी है, सॉरी आपकी मजबूरी में आप उसे यूज़ नहीं कर पा रहे हो। ऐसा ही है ना कोई स्ट्राइक कर दी है एम्प्लॉयज़ ने, कोई तालाबंदी कर दी है, आपने लॉकडाउन कर दिया है आपका, जैसे अभी लॉकडाउन हुआ ही था रिसेंटली, तो इन कारण से आप क्या प्रोडक्शन नहीं कर पा रहे। तो आपकी इच्छा नहीं है यहाँ पर कि भैया आप उसका यूज़ नहीं करो, आपकी तो इच्छा है कि आप खूब यूज़ करो, लेकिन आपकी मजबूरी हो गई कि आप उसे यूज़ नहीं कर पा रहे हो, तो इस केस के अंदर भी आपको Depreciation अलाउ होगा। तो सक्रिय निष्क्रिय रूप से यूज होना जरूरी है यदि आपने लास्ट ईयर परचेज करी है तो, और यदि आपने परचेज तो कर ली है लेकिन आप उसे यूज में नहीं लेकर आ रहे हो, बस पड़ी हुई है आपके पास बंद का बंदी पैकेट है, आपने उसके ऊपर प्रोडक्शन एक बार भी स्टार्ट नहीं किया है, तो फिर आपको Depreciation अलाउ होगा ही नहीं। जब आपने यूज ही नहीं किया तो फिर Depreciation का अलाउ होगा। नेक्स्ट is संपत्ति का बिजनेस के साथ साथ पर्सनल यूज भी करे, तो भाई इसमें भी Depreciation अलाउ है। मतलब कोई जैसे कार है, कार आपके पास में क्या होता है, आपके एम्प्लॉइज वगैरह ऑफिस वगैरह में आप काम ले रहे हो, उसे निजी काम में भी ले रहे हो, ठीक है। निजी काम में जैसे आपकी फैमिली विजिट करी है, आप घर से उसे ला जा रहे हो और आपके बिजनेस में भी वो वही कार काम आ रही है ताकि वो गेस्ट को डील कर रही है और एम्प्लॉयज़ की तरफ लेकर जा रही है, सेम चीज़ दोनों जगह काम आ रही है। अब इसी कार के ऊपर है ना, आप दोनों जगह ही काम ले रहे हो, निजी काम में तो मतलब कि आपकी फैमिली खुद घूम रही है, आप खुद उससे घूमने जा रहे हो, पर्सनल काम में और बिजनेस काम में के लिए आप खुद उसको ना बिजनेस में काम में ले रहे हो, आपके एम्प्लॉयज़ को छोड़ने जा रही है, आपके गेस्ट ऐसे जो वहाँ पर आने वाले हैं, जो विजिटर्स जो आने वाले हैं उनको लेने जा रही है वो, ठीक है, जो बिजनेस के जो गेस्ट हैं उनकी बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, तो वो बिजनेस में भी काम आ रही है। तो ऐसे केस में देखो आपको पार्शियली Depreciation अलाउ होगा, मतलब जो भी आनुपातिक जो भी बनेगा वो Depreciation अलाउ होगा, लेकिन ये कितना अमाउंट होगा, भाई इसका डिसाइड आप लोग नहीं कर सकते, इसका डिसाइड कौन करेगा? इनकम टैक्स ऑफिसर। ना फिफ्टी फिफ्टी करेंगे, ना थर्टी फोर्टी परसेंटेज करेंगे, कोई रेशो नहीं है हमारे पास में। जो इनकम टैक्स ऑफिसर ने ये अज्यूम कर लिया है कि यार आपको फिफ्टी परसेंट हम इसका बेनिफिट देंगे, सेवेंटी परसेंट देंगे, तो इनकम टैक्स ऑफिसर जो सही मानेगा वही होगा। इसके लिए कोई इनकम टैक्स एक्ट के अंदर कोई प्रोविजन नहीं बना, बल्कि इनकम टैक्स एक्ट के अंदर इन्होंने बोल दिया कि इनकम टैक्स ऑफिसर के सिर्फ कोई जिम्मेदारी दे दी है कि वो तय कर ले कि इसका निजी उपयोग तो कितना कर रहा है वो बिजनेसमैन और बिजनेस में यूज़ उसका कितना कर रहा है। तो ये जो राइट है उसको दे दिया है इनकम टैक्स ऑफिसर को, इसके अलावा इसके लिए कोई प्रोविजन नहीं है। नेक्स्ट है नियुक्तदार प्रदत्त मकान के फर्नीचर। लेकिन देखिए कभी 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 बहुत सारी बार क्या जब जो एम्प्लॉयर है जो आपका नियुक्ता है वो आपको रहने के लिए क्वार्टर्स वगैरह देता है। अब उन क्वार्टर्स के अंदर जैसे गवर्नमेंट के अंदर एम्प्लॉयर तो गवर्नमेंट हमको क्वार्टर्स देती है, और जो अच्छे ऑफिसर्स हैं गवर्नमेंट के उनको ना फर्नीचर भी मिलता है, और प्राइवेट कंपनियाँ भी फर्नीचर भी देती है। तो जो फर्नीचर देता है उस फर्नीचर पर Depreciation अलाउ होगा, ठीक है। नॉर्मल सी बात है, जब दे ही रहा है तो उसके लिए तो एक्सपेंस है ही नहीं, यही सही देने वाले के लिए तो, तो उसके Depreciation अलाउ होगा। एसेट्स के प्रचलन से हटा लेने पे ये तो जाहिर सी बात, जब आपने एसेट्स हटा लिए तो नोट अलाउ होगा, Depreciation कहीं का अलाउ होगा। जब आपने एसेट्स हटा ही लिए वहाँ से, मतलब प्रचलन से बाहर हो गई है, asset discarded from use, use से आपने बाहर कर दिया उसे, क्योंकि अब उसे यूज नहीं कर रहा, पुरानी हो गई है, तकनीक खराब हो गई है उसकी, तो उसको Depreciation नहीं मिलेगा। एसेट्स नॉट यूज, देखिए एसी एसेट्स में ऊपर वाला पॉइंट ये वापस ये कभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, बहुत सारे बार कॉम्पिटेटिव एग्जाम पूछा गया है क्वेश्चन। देखिए एसेट्स नॉट यूज है, रीजन क्या था उसका, भी कारण क्या था, स्ट्राइक थी आपकी, हड़ताल थी या लॉकडाउन हो गया था, तालाबंदी हो गई थी, इस कारण इफेक्टिव लेस यूज आप कर पा रहे हैं, निष्क्रिय यूज कर पा रहे हैं। निष्क्रिय यूज क्या हो गया आपके लिए, मतलब आप करना तो चाह रहे थे लेकिन किसी और रीजन से कोई ऐसी मजबूरी थी कि आप कर नहीं पाए, तो इसी कंडीशन के अंदर Depreciation पूरा पूरा अलाउ होगा। ऐसा भी नहीं कि भाई कोई कम रेट हो जाएगी उसकी, ये भी ध्यान रखना। कभी कभी एग्जाम में बोले भाई इस कारण आनुपातिक रूप से हम Depreciation कम कर देंगे, थ्री मंथ्स स्ट्राइक रही, स्ट्राइक रही तो हम नाइन मंथ्स का देंगे। जैसे मान लीजिए आपको एग्जाम्पल में पूछ लिया जाता है कि साल साल में ट्वेल्व मंथ्स है, तीन महीने लिए स्ट्राइक रही, तो अब बताइए इसका Depreciation कितना मिलेगा, तो आप कहीं नाइन मंथ्स का मंथ निकाल देना, वहाँ पर नाइन मंथ्स वाला आंसर नहीं, वहाँ पर पूरे ट्वेल्व मंथ्स का ही मिलेगा आपको। ये क्वेश्चन बहुत पूछा गया है क्योंकि आपकी मजबूरी थी भाई आप यूज नहीं कर पाए, आप तो एक बार यूज करना है तो पूरे का पूरा मिलेगा। ऐसे ही ठीक ऐसा ट्रांसपोर्ट व्हीकल के अंदर ही बताया, वो बंद पड़े हुए हैं ट्रांसपोर्ट व्हीकल, ट्रक से आपके पास में बहुत सारे व्हीकल्स बंद बंद पड़े हुए हैं क्योंकि अभी लॉकडाउन लग गया था, या फिर आपको माल ही नहीं मिला जो पर्टिकुलर, जैसे आप एप्पल के अंदर चल रहे थे आपको और एप्पल अभी आ रहे नहीं, या फिर वहाँ पर बाढ़ वगैरह आ गई है तो आप एप्पल की खेती नष्ट हो गई है, इस कारण से आपको आप इसे यूज नहीं कर पा रहे, प्रॉपर यूज नहीं कर पा रहे हो, तो ये भी क्या निष्क्रिय यूज में आएगा, तो भी Depreciation आपको पूरा अलाउ होगा, ठीक है, Depreciation आपको पूरा अलाउ होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट जो प्रोविजन है वो इसके बाद में सिक्स वाला है, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है, इसे हम ध्यान से देखेंगे कि संपूर्ण ह्रास मतलब क्या है, आपको इनकम टैक्स के अंदर जो भी रेट है, जैसे माना टेन परसेंट और ट्वेंटी परसेंट जो भी रेट है, जिससे भी रेट से मिलना है, तो वो जो अमाउंट बनेगी, जैसे मान लो Depreciation का अमाउंट टेन थाउजेंड निकल कर आ गई है, तो या तो आपको पूरे के पूरे टेन थाउजेंड का बेनिफिट मिलेगा या फिर फाइव थाउजेंड का बेनिफिट मिलेगा, और कोई आंसर नहीं है। इस चीज़ को अच्छी तरह बैठा लीजिए दिमाग के अंदर। सिक्स मंथ्स का, टू मंथ्स का, थ्री मंथ्स का लॉकडाउन का कोई कैलकुलेशन हमें नहीं करनी है। या तो मिलेगा तो पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट Depreciation मिलेगा या ठीक उसका आधा मिलेगा, ठीक है। प्रोविजन क्या बोलता है इसके लिए, देखिए, यदि संपूर्ण ह्रास प्राप्त करने के लिए हंड्रेड परसेंट Depreciation प्राप्त करने के लिए, हंड्रेड परसेंट Depreciation मतलब यहाँ पर एसेट्स का मतलब नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि भाई एक लाख है तो एक लाख के एसेट्स है तो एक लाख का एक लाख Depreciation, मतलब जो भी Depreciation का अमाउंट बन रही है। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप मानकर चलिए एक लाख की आपकी बिल्डिंग है, बिल्डिंग की वैल्यू कितनी है एक लाख, उसके ऊपर टेन परसेंट Depreciation rate allow है तो उसका ऊपर टेन परसेंट उसका निकाल कितना हुआ टेन थाउजेंड हो गया। एक लाख की बिल्डिंग, आप मैं कॉस्ट कितनी हो गई आपकी, भाई आपकी जो बिल्डिंग की कॉस्ट है वो हो गई आपकी वन लाख, ठीक। इसके ऊपर Depreciation बना टेन परसेंट की रेट से कितना हो गया टेन थाउजेंड। तो ये टेन थाउजेंड है ना, ये या तो आपको पूरे के पूरे दस का दस हज़ार ही बेनिफिट मिलेगा या फिर इसका आधा अमाउंट है वो मिलेगा आपको। बस इनकम टैक्स में दो ही चीज़ें हैं, या तो पूरा पूरा दस का दस हज़ार बेनिफिट मिलेगा या फिर इसकी आधी अमाउंट ठीक फाइव थाउजेंड मिलेगी। और आप इसके कोई कैलकुलेशन नहीं कर सकते भाई हमने नाइन मंथ्स यूज़ करी है तो नाइन मंथ्स के अकॉर्डिंग मिलेगी, दस दिन यूज़ करी है दस दिन की यूज़ के अकॉर्डिंग मिलेगी, नहीं। केवल केवल दो ही कंडीशन है, या तो हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट का मतलब हो गया पूरा का दस का दस हज़ार मिल जाएगा आपको बेनिफिट, या फिर आपको उसका आधा बेनिफिट मिलेगा, पूरा उसका फाइव थाउजेंड मिलेगा। ये एक एग्जाम्पल लिया गया है, एक बिल्डिंग थी जिसकी कॉस्ट है एक लाख, उसका अपना टेन परसेंट निकाला, टेन परसेंट का टेन थाउजेंड आया, टेन थाउजेंड है तो पूरा पूरा आपको बेनिफिट मिल जाएगा या फिर उसका आधा मिलेगा। अब कब तो पूरा मिलेगा और कब आधा मिलेगा वो देखिए। आपको यदि मान लो आपने कम से कम उसको वन एटी डेज़ के लिए, ठीक है, एक सौ अस्सी दिन के लिए यदि आपने यूज कर लिया है, वन सेवेंटी नाइन भी यूज़ किया है तो नहीं, वन एटी डेज से यदि यूज कर लिया, इससे ज़्यादा तो आप कितना ही कर लो, वन एटी डेज यदि एटलीस्ट आपने यूज़ कर लिया है तो आपको हंड्रेड परसेंट अलाउ होगा, सौ परसेंट हाथ अलाउ होगा, मतलब दस के दस हज़ार का बेनिफिट मिलेगा। जो भी एग्जाम्पल लिया था दस के दस हज़ार का बेनिफिट मिलेगा। क्या एक सौ अस्सी दिन का, यदि एक सौ अस्सी दिन के लिए आप यूज़ कर लेते हो तो फुलफिल आपको फुल Depreciation मिलेगा, उसके लिए जो भी Depreciation है उसका टेन परसेंट जो भी मरा था पूरा का पूरा मिल जाएगा, ठीक है, जो भी अमाउंट पूरी मिल जाएगी। लेकिन यदि आप इससे कम भी यूज़ करते हो, जैसे वन सेवेंटी नाइन डेज हो जाए, चाहे वन सेवेंटी डेज हो जाए, चाहे पच्चीस दिन ही हो जाए, चाहे एक दिन ही हो जाए, ठीक है, जैसे हम मान लेकर कीजिए, जैसे अपना प्रीवियस ईयर है ये, ठीक है, नाइनटीन ट्वेंटी, और आपने कोई एसेट्स खरीदी इकतीस मार्च और दो हज़ार बीस को खरीदी आपने, ठीक है, ख़त्म हो ही रहा था लास्ट डे पर आपने खरीद कर उसे बिजनेस यूज न केवल खरीदी बल्कि यूज करना भी स्टार्ट कर दिया है। देखो यहाँ पर है ना, प्राप्त समय का प्रयोग का बात करी गई है, यूज की बात करी गई है, हम यूज़, इन शब्दों पे ध्यान देना, खरीदना और यूज करना दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। खरीद आप पहले सकते हो, यूज आपके लिए सेम डे हो ये कोई ज़रूरी नहीं है। हो सकता है हम दस दिन सेटअप में लग जाए, हो सकता है हम एक साल तक सेटअप नहीं कर पाए या दो साल तक हम सेटअप नहीं कर पाए। तो यहाँ यूज की बात की गई है, क्या हो रहा है यूज, खरीदे वाले वर्ड पे टिक मत कर देना, खरीदना एक्वायर परचेज वर्ड तो बस लाना है, यूज कभी की करी उससे Depreciation मिलता है। तो इकतीस मार्च 2020 को आपने कोई यूज करना स्टार्ट कर दिया उसको एसेट्स को, तो आपने इसके अंदर केवल एक दिन के लिए ही उसे यूज किया। कितने दिन के लिए यूज किया?
केवल एक दिन के लिए यूज़ किया, तब भी, भी आपको उसका फिफ्टी परसेंट जो Depreciation है ना, जैसे आप ये दस हज़ार Depreciation आपका बिल्डिंग बनकर तैयार हो गई थी इस, इस डेट को, या कोई प्लांट मशीन था एक लाख को खरीदा, उसके ऊपर आपको टेन परसेंट मिल गया था आपको, तो उसका फिफ्टी परसेंट अमाउंट तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। जो भी Depreciation है उसका फिफ्टी परसेंट अमाउंट, जैसे मैंने एग्जाम लिया था पाँच हज़ार रुपये का बेनिफिट मिलेगा मिलेगा, चाहे भले ही आपने एक ही दिन यूज़ किया हो आपको उसको, क्या एक ही दिन यूज़ किया हो तो भी आपको मिलेगा, चाहे आप दस दिन यूज़ कर लो, बीस दिन यूज़ कर लो, one seventy nine days use कर लो, तब तक तो आपको पाँच हज़ार का बेनिफिट मिलेगा। लेकिन जैसे ही वन एटी डेज हो गए या इससे ज़्यादा हो गए, वन एटी हो जाए, हो जाए, वन एटी वन हो जाए, वन एटी टू हो जाए, पूरे तीन सौ साठ हो जाए, तीन सौ पैंसठ हो जाए, कितने दिन हो जाए, फिर आपको हंड्रेड परसेंट अलाउ होगा। फिर मतलब आपको पूरे के पूरे दस हज़ार अलाउ होंगे आपको। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अब आपको देखिए आपका जो प्रीवियस ईयर है उसके अकॉर्डिंग आपको चलना होगा। अपना जो प्रीवियस ईयर है ये है दो हज़ार उन्नीस बीस, ठीक है ना। और उन्नीस बीस के अंदर आपकी जो फरवरी है वो फरवरी बीस आ रही है। फरवरी बीस जो है वो एक लीप वर्ष है। वो लीप वर्ष होने के कारण ये यहाँ पर अट्ठाईस से कितने दिन हो गए, उनतीस दिन हो गए। मतलब इस साल के अंदर, इस के अंदर यहाँ पर three sixty six days count करेंगे हम, ठीक है ना। Three sixty five days, three sixty six days हो गए। तो आपको फर्स्ट टाइम यूज के लिए बात करी गई है कि फर्स्ट टाइम यूज नॉर्मली यदि आप तीन अक्टूबर को करते हैं तो तीन अक्टूबर से इकतीस मार्च तक आपके वन एटी डेज हो जाते हैं। तो कोई भी यदि यूज आपने फर्स्ट टाइम यूज तीन अक्टूबर से करी है तो आपके वन एटी डेज कंप्लीट हो जाएंगे इकतीस मार्च को, मतलब तीन अक्टूबर या इसके बाद में यदि फर्स्ट टाइम आपने यूज करना स्टार्ट कर दिया है तो आपको हंड्रेड परसेंट Depreciation अलाउ होगा, ठीक है। सॉरी, तीन अक्टूबर बाद नहीं, इससे पहले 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 सॉरी है ना, बाद में नहीं, पहले तीन अक्टूबर तक, ठीक है, तीन अक्टूबर तक यदि आपने यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है तो आपने आपको आराम से लगवा। यदि आपने दो अक्टूबर कर दिया या एक, एक को कर दिया या पच्चीस सितंबर कर दिया तब तो आप ज़्यादा यूज़ करोगे करोगे, मतलब इससे पहले पहले आप यूज़ करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। तो मतलब तीन अक्टूबर तक लास्ट डेट है, आपको लास्ट डेट तक आपने यदि उसे यूज़ करना स्टार्ट किया तो ठीक है, नहीं तो इसके बाद में जैसे ही अगली डेट आती है, जैसे यदि ऊपर वाली नॉर्मल वाली ईयर में बात करी थी चार अक्टूबर पाँच अक्टूबर आप यूज़ करना स्टार्ट कर दो, फिर आपको वहाँ Depreciation आधा ही अमाउंट मिलेगा, फिर वहाँ Depreciation कितना मिलेगा, आधा ही मिलेगा। तो बेसिक बात यहाँ पर क्या बोली गई है कि आपको जो फर्स्ट टाइम यूज़ की बात की जा रही है, फर्स्ट टाइम यूज़ आपको नॉर्मल ईयर के अंदर थ्री अक्टूबर को हो जाना चाहिए। यदि थ्री अक्टूबर को आपने यूज़ करना स्टार्ट कर दिया तो वन एटी डेज़ का बेनिफिट है आपको, पूरे वन एटी डेज़ कंप्लीट हो जाएंगे, आपको हंड्रेड परसेंट Depreciation अलाउ होगा, ठीक है। इसके बाद में लेट हो गए आप, चार अक्टूबर हो गए, पाँच अक्टूबर, छः अक्टूबर हो गए, तो फिर आपको बेनिफिट कम मिलेगा, फिर आपको बेनिफिट कम अमाउंट का मिलेगा। लेकिन फिलहाल ये तीन अक्टूबर से बढ़कर ये डेट अपने वाले वर्ष के अंदर चार अक्टूबर हो गई। उसका रीज़न क्या है, चार अक्टूबर होने का उसका रीज़न क्या है, उसका रीज़न है कि अभी जो प्रीवियस ईयर है वो लीप वर्ष आ रहा है आपका। जो प्रीवियस ईयर उन्नीस बीस है उसमें लीप वर्ष आ गया, फरवरी दो हज़ार बीस आ रहा है, दो हज़ार बीस का फरवरी ट्वेंटी नाइन डेज़ की थी। आया बात समझ में? तो ट्वेंटी नाइन डेज़ का होने के कारण हम अभी ये जो डेट है, कट ऑफ जो डेट है वो चार अक्टूबर हो गई। इससे पहले यदि आपने खरीद लिया है, चार अक्टूबर तक आपने खरीद लिया है तो बहुत अच्छी बात है, तब तो आपको कितना बेनिफिट मिलने वाला है, पूरा पूरा हंड्रेड परसेंट। और इसके बाद में खरीदा है पाँच अक्टूबर, दस अक्टूबर, एक जनवरी, दो जनवरी, इकतीस मार्च तक भी, मतलब एक दिन भी यूज करोगे तो आपको फिफ्टी परसेंट बेनिफिट मिलने वाला है।
लिखा हुआ है एक सौ अस्सी दिनों से कम यूज़ करने पर Depreciation आधे वर्ष का ही मिलेगा, मतलब फिफ्टी परसेंट मिलेगा एक तरीके से, मतलब सिक्स मंथ का ही मिलेगा, चाहे एक ही दिन यूज़ कर यूज़ किया हो लेकिन सिक्स मंथ का। अब जबकि अब ये ये नियम कहाँ है, ये नियम है इनकम टैक्स के अंदर है। ये सारे सारे प्रोविजन कहाँ दिए गए, इनकम टैक्स नाइनटीन सिक्सटी वन में दिए हुए हैं ये रूल्स Provisions. आईसीआईसीआई में नहीं है, वहाँ पर तो अलग है, वहाँ पर तो दिन के अकॉर्डिंग तो दिन के अकॉर्डिंग कैलकुलेशन करेंगे। इस कारण क्या है, हमें क्या है दोबारा कैलकुलेशन करनी पड़ती है, जो हमारा आईसीआईसीआई के अकॉर्डिंग जो हम अकाउंट्स बनाते हैं उनके अंदर हमें छेड़छाड़ करनी पड़ती है और हमें प्रॉफिट की अमाउंट हमारी बदल जाती है। ठीक है, वहाँ पर हम पर दिन के हिसाब चलते हैं, वहाँ पर हम दिनों के हिसाब चलते हैं, वहाँ महीनों के हिसाब चलते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पर तो आपको या तो पूरे सिक्स मंथ्स का मिलेगा या फिर पूरे ट्वेल्व मंथ्स का मिलेगा। अब देखिए इसमें एक लोचा और है, वो क्या है और उस, उस चीज़ को समझिए कि यदि एसेट्स आपने प्रीवियस ईयर से पहले वाले वर्षों में खरीद ली है, मतलब प्रीवियस ईयर क्या है आपका, जैसे अभी बात करूँ प्रीवियस ईयर है उन्नीस बीस, तो उन्नीस बीस में परचेज न, उन्नीस बीस के अंदर जो प्रीवियस ईयर है आपका उन्नीस बीस, दो हज़ार उन्नीस बीस, तो उन्नीस बीस में तो आपने खरीदी नहीं और इससे पहले कभी भी खरीद ली, ठीक है, इससे पहले वाले वर्षों में खरीद ली, पहले वाले कर ली और एंड आगे लिखी हुई है उसे प्रीवियस ईयर में यूज करना स्टार्ट किया है और उसे यूज कब किया, कब करना स्टार्ट किया, यहाँ पर स्टार्ट किया है, चाहे भले अब आप उसे दस अक्टूबर को यूज़ कर रहे हो, कब यूज़ कर रहे हो, दस अक्टूबर। अब जाहिर सी बात है नॉर्मली यदि आप दस अक्टूबर को यूज़ कर रहे हो तो आपके एक सौ अस्सी दिन कंप्लीट नहीं हो रहे हैं, वन एटी डेज यदि आप कंप्लीट नहीं हो रहे तो आपको फिफ्टी परसेंट Depreciation मिलना चाहिए। लेकिन इसको आप पहले वाले वर्षों में खरीद चुके हो तो अब ये वन एटी डेज वाली जो कैलकुलेशन है वो हमें करने की ज़रूरत नहीं है, आपको हंड्रेड परसेंट Depreciation अलाउ होगा। ठीक है, मतलब वो वन एटी डेज़ की कैलकुलेशन हम तब करेंगे जब आपने सेम प्रीवियस ईयर में खरीदे हों और सेम प्रीवियस ईयर के अंदर आप उसे यूज करना स्टार्ट कर रहे हो। क्या सेम उन्नीस बीस के अंदर तो आपने खरीदा, नाइनटीन ट्वेंटी के अंदर प्रीवियस ईयर के अंदर आपने खरीदा और उसी ईयर में आप उसे यूज करना स्टार्ट कर रहे हो। अब उसी ईयर में यदि मान लीजिए आपने चार अक्टूबर तक यूज करना स्टार्ट कर दिया है उसे, तो बहुत अच्छी बात है, तो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा। पाँच अक्टूबर कर रहे हो, दस अक्टूबर कर रहे हो, दिसंबर को कर रहे हो, किसी भी डेट को कर रहे हो, फिर आगे फिर आपको फिफ्टी परसेंट ही मिलेगा, क्योंकि आपने उसी ईयर में परचेज किया था, उसी ईयर में यूज़ कर रहे हो। लेकिन इससे पहले ही आपने खरीद लिया था, इससे पहले के मतलब अट्ठारह उन्नीस में खरीद लिया था, आप मान लीजिए कि अट्ठारह उन्नीस में या इससे पहले दो साल दस साल पहले कभी भी आपने खरीद लिया था, तो फिर हम ये कैलकुलेशन नहीं करेंगे। फिर आपको चाहे अगले वर्ष में आप एक ही दिन यूज़ करो चाहे तो भी आपको हंड्रेड परसेंट अलाउ होगा, पूरे वर्ष का ही Depreciation अलाउ होगा। तो ये भी एक अच्छा प्रोविजन है, क्योंकि बहुत सारी बार इसके ऊपर ही क्वेश्चंस बनाकर आपको पूछ लिया जाता है कि हमने खरीदा था इस समय था और बड़ी अच्छी बड़ी ईजी गोइंग अमाउंट लिखता है वो, वहाँ पर एक लाख लगेगा, टेन परसेंट की रेट है, सीधा आपकी इच्छा होगी चलो निकाल लेते हैं और वन एटी डेज से कम यूज़ कर रहे हैं, फाइव थाउजेंड का आंसर होगा। लेकिन नहीं, वो आपके एक वर्ष पहले ही खरीद चुका है तो फिर उसको पूरा टेन थाउजेंड ही अलाउ होगा। W D V written down value nil हो जाने पर Depreciation नहीं मिलेगा, ये तो सबको पता है। डब्ल्यू डी वी मान लो जब आपको एसेट्स पे Depreciation लगा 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 मान लो जीरो हो गई तो फिर फाइनल Depreciation मिलेगा, ये तो लॉजिकल, ये तो इससे लिखा हुआ है, मतलब डब्ल्यू डी वी जीरो हो गई तो मिलेगा। जैसे आपको एक लाख दी, दस हज़ार Depreciation लगाया, फिर नब्बे हो गई, फिर दस लगाया, फिर अस्सी हो गई, फिर सेवेंटी सिक्सटी फिफ्टी फोर्टी ऐसे करते करते नील हो गई। नील होने के बाद फिर कहीं का Depreciation, फिर तो Depreciation मिलने का सवाल ही नहीं बनता।
आगे लिखा हुआ है फाइनेंशियल अकाउंट्स, जो फाइनेंशियल अकाउंट्स में बताया था किसके अकॉर्डिंग होते हैं, आईसीआईसी के अनुसार Depreciation नहीं लगाने पर भी, मतलब आपकी इच्छा थी कि आपने वहाँ पर Depreciation नहीं लगाया या किसी भी कारण से आपको अलाउ नहीं था वहाँ पर, लेकिन इनकम टैक्स प्रोविजन लिखा हुआ है कि आपको Depreciation मिलना है तो फिर आपको आराम से छूट मिलेगी, चाहे भले ही कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब इनकम टैक्स ये बोलता है आपने भले ही वहाँ लगाने से भूल गए हो, लेकिन यहाँ पर लगा लीजिए, यहाँ पर हम आपको छूट देंगे आराम से, वहाँ पर आपने चाहे भले ही नहीं लगाया हो किसी भी कारण से। फीफो लागू होती है, फीफो मतलब first in first out method लागू होता है, लेकिन ओनली सेल्स के ऊपर। जब हम संपत्तियों को सब खरीदते हैं तो खरीदने वाले ब्लॉक को हम एक साथ बाद में ऐड करते हैं, वो हम बाद में भी क्वेश्चन एग्जाम सोल्व करते हैं बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा। जब हम बेचने बेचने की बात करें, यहाँ पर मैं सेल्स सेल्स की बात कर रहा हूँ, तो सेल्स के अंदर देखा जाएगा कि आपके पास दस बीस तीस एसेट्स आपने खरीद लिए, जब आप बेच रहे थे उसे तो आप ये मानोगे, चाहे भले ही आप है ना बाद में खरीदी हुए वाली एसेट्स को बेच रहे होंगे, लेकिन आप ये मानोगे कि जो पहले आई थी उसी एसेट्स को बेचा जा रहा है। वो अभी आपको ये लॉजिकल थोड़ा कम समझ में आएगा, बस अभी तो आपको ये ध्यान रखना है कि सेल्स के ऊपर फिफो मेथड काम में लेते हैं। जब एसेट्स की सेल्स करनी हो, कर परचेज पे नहीं, सेल्स के ऊपर फिफो मेथड काम में लेते हैं। तो अब ये चीज़ है हमारे पास में, तो ये अब हम इसके लिए एग्जाम्पल से सोल्व करेंगे तब आप समझेंगे। अब आगे हम चलते हैं, देखिए अब Depreciation क्या है, हमें समूह के आधार पर मिलता है, ग्रुप के आधार पर मिलता है। Depreciation के हमने ग्रुप्स बनाए हुए हैं, तो ग्रुप्स पहले हम बता दूँ, टोटल जो ग्रुप्स है हमारे पास है नाइन ग्रुप्स है। कितने ग्रुप्स हैं? नौ ग्रुप्स हैं। जो Depreciation हमें समूह के आधार पर मिले, ग्रुप में आएगा, और ग्रुप्स हमारा टोटल कितने? नौ। अब इसके अंदर हमारे पास चार कैटेगरी बांटी गई है, एक, दो, तीन और चार। चार कैटेगरी बांटी गई है। पहले बात है बिल्डिंग। बिल्डिंग के अंदर तीन समूह रखे गए हैं। कितने समूह रखे गए हैं? तीन। समूह से मतलब क्या होता है, इन तीनों की रेट अलग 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 होगी, ठीक है। इन तीन समूह तो किसी में रेट फाइव परसेंट होगी, किसी में टेन परसेंट होगी, फिर अगले में टेन या कितनी भी ज़्यादा कम ज़्यादा हो सकती है। तो ये बात करी गई है यहाँ पर कि भाई समूह के रेट के लिए बात करी गई है। ऐसे फर्नीचर एंड फिक्चर्स, फर्नीचर में फर्नीचर एंड फिक्चर्स भी शामिल है, तो फर्नीचर फिक्चर्स में शामिल करी गई है। तो इसके अंदर बात करें, इसमें केवल एक ही समूह रखा गया है। कितना समूह रखा गया है फर्नीचर फिक्चर्स में? एक ही समूह। तो ये आपको याद रखना हमेशा, प्लांट और मशीनरी कितने समूह रखे गए हैं, सबसे ज़्यादा समूह किसमें? प्लांट और मशीनरी के अंदर। तो प्लांट और मशीनरी में हमसे ज़्यादा रखे गए हैं यहाँ पर समूह, तो वो कितने? चार। इसके बाद है इंटेंजिबल एसेट्स, उसका भी केवल एक समूह है। तो बड़ा सिंपल सा है, फर्नीचर है फिक्चर्स का एक एक है और इंटेंजिबल एसेट्स का भी एक एक है आपके पास में। बिल्डिंग्स की यदि बात करें उसमें तीन समूह है, प्लांट और मशीनरी के अंदर चार समूह है। तो टोटल समूह अपने पास कितने हो गए? नौ समूह हो गए हमारे पास में। तो इन नौ समूह का अपने ध्यान रखना है। अब आगे हम इसकी बात करते हैं कि Depreciation की जो रेट है वो पहले इसमें अंदर बहुत इंपॉर्टेंट जो रूल्स है वो आपको बता दूं कि पहले क्या है हमारे पास में जो असेसमेंट अट्ठारह उन्नीस था उससे पहले मैक्सिमम Depreciation की रेट थी वो सौ परसेंट हुआ करती थी, ठीक है। मतलब कुछ चीज़ें ऐसी थी जहाँ पर हमको सेम एक ही वर्ष के अंदर पूरा सौ परसेंट Depreciation अलाउ हुआ करता था। लेकिन अब गवर्नमेंट ने ये नियम इनकम टैक्स में ये नियम बदल दिया गया है। अब मैक्सिमम जो रेट है वो फोर्टी परसेंट रह गई है। मैक्सिमम रेट कितनी रह गई? Forty percent. अब देखिए यहाँ पर क्या है, मुझे एक, एक टेबल में के अंदर कुछ रेट्स है वो मैंने आपको यहाँ लिखी है। तो देखिए ऐसे तो इसकी बहुत बड़ी टेबल है, ठीक है, वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास के अंदर शो कर दूंगा, उससे आपको याद नहीं करना है बिल्कुल भी, क्योंकि अधिकतर बड़े क्वेश्चन चाहे किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कहीं हो वहाँ Depreciation रेट लिखी हुई जाती है। लेकिन इन जो चीज़ें इनकी Depreciation रेट न लिखकर बल्कि वो एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अगर आपसे पूछ सकता है कि बताइए Depreciation रेट हमारे पास में कितनी है और कितनी नहीं है। तो मैं यहाँ पर बात करूँ सबसे पहले सबसे पहले हमारे पास में बिल्डिंग। तो बिल्डिंग का बिजनेस यूज आप कर रहे हो तो इसके ऊपर टेन परसेंट रेट मिलेगा। तो नॉर्मली आपको बिल्डिंग भी लग, बोल दे तो हमको टेन परसेंट Depreciation लगाना है, क्योंकि बिल्डिंग में भी अलग अलग बने हुए हैं। फाइव परसेंट अलग रेट बनी हुई है, टेन परसेंट और फोर्टी परसेंट है। बिल्डिंग के तीन समूह है ना, अभी बताया था बिल्डिंग के तीन समूह है, तो आपको अभी उस पर गौर नहीं करना है, आपको बस केवल बिल्डिंग आ जाए, बिजनेस यूज लिखा हो जाए तो आपको टेन परसेंट करना है। अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो है इसके जस्ट नीचे वाला नाम, वो है अस्थायी ढांचे वो निर्माण, टेम्परेरी कंस्ट्रक्शन जिसे बोलते हैं। देखो वे जब कोई बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनती है ना, तो वहाँ पर उस बिल्डिंग को बनाने से पहले हमें वहाँ पर एम्प्लॉयज़ के रहने की और जो कुछ अस्थायी ढांचे वो बनाने पड़ते हैं ताकि हम हमारा वहाँ मशीन वगैरह सेटअप कर सकें उसको, फिर बाद में जैसे वो बिल्डिंग बन जाती है उन सबको अपन हटा देते हैं। तो अस्थायी निर्माण करने पड़ते हैं किसी, किसी को एक मेन प्रोडक्ट बनाने के लिए, मेन बड़ी बिल्डिंग बनाने के लिए पहले अस्थायी निर्माण करने पड़ते हैं। तो पहले इनके ऊपर हंड्रेड परसेंट Depreciation अलाउ हुआ करता था, और अभी इनके ऊपर मैक्सिमम रेट कितनी हो गई, फोर्टी परसेंट, मतलब फोर्टी फोर्टी फिर बाकी ट्वेंटी नेक्स्ट ईयर के अंदर मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो पूरा सौ परसेंट आपको Depreciation मिल चुका होगा। तो अब आप ये ध्यान रख लीजिए, आप यहाँ पर Depreciation रेट कितनी आ गई है, फोर्टी परसेंट। फर्नीचर और फर्नीचर फिटिंग्स की बात करें, फर्नीचर फिटिंग्स से टेन परसेंट रेट है, इसके अंदर एक ही समूह है, तो इसमें सबसे ईजी हमको याद ही नहीं करना। कंप्यूटर एंड बुक्स की बात करें, यहाँ पहले फिफ्टी परसेंट हुआ करती थी, अब इसके कितनी हो गई, फोर्टी परसेंट। कार है ये नॉर्मल यूज कर रहे हो आप बिजनेस के अंदर फिफ्टीन परसेंट है, लेकिन टैक्सी में यूज कर रहे हो मतलब टैक्सी में ज़्यादा चलती है कार। देखो बिजनेस में अपने कार कम चलती है, बस आप आ रहे जा रहे हो, कोई गेस्ट आ रहे जा रहे हैं तो वहाँ कम चलेगी, लेकिन टैक्सी में तो टैक्सी में तो काम ही दिन रात यही चलने चलने काम है, तो वहाँ थर्टी परसेंट अलाउ है। और प्लांट और मशीनरी पे बहुत सारे रेट्स है अलग अलग, प्लांट मशीन शायद आप मान के चलिए चार समूह है तो चार अलग अलग रेट है वहाँ पर, लेकिन अभी नॉर्मली आप प्लांट मशीन में कुछ नहीं बोलने पर हम फिफ्टीन परसेंट लगाएंगे। यदि आपने केवल वर्ड यूज किया है प्लांट या मशीनरी तो आप कितना Depreciation लगाएंगे, फिफ्टीन परसेंट। तो ये तो चीज़ लिख दिया मैंने, इसके साथ में ही है, मैंने यहाँ पर एक नहीं लिखा है वो आप यहाँ नोट करेंगे। इंटेंजिबल एसेट्स, जो अमूर्त संपत्तियाँ उनके ऊपर है ट्वेंटी फाइव परसेंट, उनके ऊपर कितनी रेट है, ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो वो भी याद रखना है। जो इंटेंजिबल एसेट्स है उनके ऊपर ट्वेंटी फाइव परसेंट की रेट से Depreciation अलाउ होगा। तो ये मेन मेन रेट्स ही, इसके अलावा कोई भी रेट्स आपको एग्जाम में कभी नहीं पूछता है। ये जो मेन मेन रेट्स हैं उन्होंने बता दी बता दी आपको, इनको आपको याद रखना है। ऐसे इनके जो नेक्स्ट क्लास उसके अंदर बहुत बड़े बड़े चार्ट है, वो मैं केवल एक बार आपको भी दिखाऊंगा, फिर उन्हें ज़्यादा समझाऊंगा नहीं आपको, क्योंकि उसमें टाइम वेस्ट करना बेकार है, क्योंकि वो एग्जाम में इस तरह की जो डिफिकल्ट क्वेश्चन आते हैं तो वो रेट खुद ही लिख कर देता है। लेकिन यहाँ पर जो सबसे बड़ी चार्ज चीज़ है वो मैंने मेन मेन जो है हमारे पास कंप्यूटर एंड बुक्स हैं, उसके ऊपर फोर्टी परसेंट है, फर्नीचर फिटिंग्स पर टेन परसेंट है, बिल्डिंग पर टेन परसेंट है। अस्थायी ढांचे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर हंड्रेड परसेंट वो कर दिया, अभी कितना गई है फोर्टी परसेंट, प्लांट मशीनरी पे फिफ्टी फिफ्टीन परसेंट, और जो इंटेंजिबल एसेट्स है बताई गई वो मैंने यहाँ लिखने से भूल गया इस नोट्स में अंदर, वो है कितनी ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो हम उसे अलग से लिख लेंगे कि वो कितनी ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो आज की क्लास में इतना ही लूँगा मैं, और आज क्लास ये यहीं कंप्लीट होती है, इसके बाद मैं नेक्स्ट क्लास लूँगा, तो आप इसे थोड़ा ध्यान से याद करें, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you.